हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो भाई ट्राइबल चीफ Roman Reigns ने यूनिवर्सल चैंपियनशिप के 900 डेज कंप्लीट कर लिए टाइटल रेन के और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम करा है, जिसके ऊपर खुद ट्राइबल चीफ Roman Reigns ने ट्वीट करके रिस्पॉन्स दिया है और लिखा है, I told you over 900 days ago this would happen. Hashtag greatest amongst you. And by tribal chief Roman Reigns ने स्टेटमेंट दिया है कि जब उन्होंने यूनिवर्सल चैंपियनशिप को जीता था, अपने नाम करा था, तब उन्होंने बोला था कि वो इस चैंपियनशिप को हारने नहीं वाले। एंड आज 900 डेज के बाद वो स्टिल यूनिवर्सल चैंपियन है। बाकी एलिमिनेशन चेंबर में Roman Reigns and Sami Zayn का अंडरस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए मैच होगा, तो देखना होगा Roman Reigns अपने टाइटल रेन को सेव कर पाते हैं या नहीं। बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताओ कि क्या Roman Reigns 1000 days has universal champion complete कर पाएंगे या नहीं। जल्दी से अपना सजेशन कमेंट करके बता दो। बात करें अगली स्टोरी की तो स्ट्रीट प्रॉफिट के ब्रेकअप को लेकर बहुत पहले अपडेट्स आई थी कि WWE स्ट्रीट प्रॉफिट को ब्रेकअप करना चाहती है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ। लेकिन अब मोंटेज फोर्ड यूएस टाइटल के लिए होने वाले एलिमिनेशन चेंबर मैच के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं एंड एंजेलो डॉकिंस अपने आप को क्वालिफाई नहीं कर पाए, जिसके बाद मोंटेज फोर्ड ने बताया है कि अगर वो मेंस एलिमिनेशन चेंबर मैच जीतकर यूएस चैंपियन बन जाते हैं तो वो सबसे पहली अपॉर्चुनिटी एंजेलो डॉकिंस को देंगे। यानी अगर मोंटेज फोर्ड यूएस चैंपियन बनते हैं तो Montez Ford and Angelo Dawkins का मैच हमें देखने को मिलेगा। यानी एक टाइम के लिए सही, लेकिन स्ट्रीट प्रॉफिट ब्रेकअप जरूर करेगी। बात करें अगली स्टोरी की तो Brock Lesnar and Bobby Lashley ने अपने एलिमिनेशन चेंबर मैच को लेकर last week Monday Night Raw में डॉट लाइन कॉन्ट्रैक्ट साइन करा था और WWE बता रही थी कि वो कॉन्ट्रैक्ट है वो डॉट लाइन था, कुछ भी उसके ऊपर लिखा नहीं था, सिर्फ एलिमिनेशन चेंबर मैच के लिए Brock Lesnar and Bobby Lashley ने कॉन्ट्रैक्ट साइन करा था। लेकिन दोस्तों जब बॉबी लेस्ली कॉन्ट्रैक्ट साइन करके ब्रॉक लेसनर के ऊपर थ्रो करते हैं तब उसकी एक पूरी फोटो सामने आती है एंड अब Brock Lesnar and Bobby Lashley के कॉन्ट्रैक्ट की इंफॉर्मेशन लीक हो गई और जो कुछ भी उस कॉन्ट्रैक्ट पर लिखा था वो क्लियर हो गया, जिसके कुछ स्क्रीनशॉट आप इस टाइम वीडियो में देख सकते हो क्या कुछ उस कॉन्ट्रैक्ट पर लिखा था। सबसे पहले लोगो था एलिमिनेशन चेंबर का एंड उसके बाद Brock Lesnar and Bobby Lashley के मैच का पूरा फॉर्मेट उस कॉन्ट्रैक्ट पर लिखा हुआ था, टाइप किया गया था, यानी वो डॉट लाइन कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, वो प्रिपेयर किया गया कॉन्ट्रैक्ट था जो कि फुल्ली कंप्लीट था Brock Lesnar and Bobby Lashley के मैच के लिए। बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताओ कि एलिमिनेशन चेंबर में बॉबी लेस्ली बारी पड़ेंगे या फिर Brock Lesnar. एंड फाइनली बात करते हैं कल होने वाले फ्राइडे नाइट SmackDown के बारे में, जिसके लिए ऑलरेडी काफी सारे मैचेस कंफर्म हो चुके हैं। नंबर वन मैच है इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए गुंथर एंड मेडकेफ मूस का वन ऑन वन मैच। अब देखो लास्ट वीक मेडकेफ मूस ने फेटल फोर वे मैच में जीत हासिल करके अपॉर्चुनिटी हासिल करी थी गुंथर को चैलेंज करने के लिए for the IC title and अब इनका मैच कल SmackDown में होने वाला है, तो मे भी यहां पर गंथर की जीत होगी because Gunther and Brock Lesnar का बड़ा मैच हमें रसलमेनिया में देखने को मिल सकता है, तो गुंथर यहां पर जीतने वाले हैं। अगला मैच होगा Drew McIntyre and Sheamus versus Viking Raiders का टेक टीम मैच। इसके बाद अगला मैच होगा आस्का एंड लीव मॉर्गन का सिंगल मैच एंड इसके बाद अगला मैच होगा Ronda Rousey and Shayna Baszler versus Natalya and Shotzi का टेक टीम मैच। एंड इस मैच में दोस्तों definitely Ronda Rousey and Shayna Baszler की जीत होगी, जिसके बाद वो विमेंस टेक टीम चैंपियनशिप के लिए डेकोटा काई एंड इयो स्काई को चैलेंज करेगी एंड इनका मैच हमें रसलमेनिया में देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों एलिमिनेशन चेंबर से पहले कल फ्राइडे नाइट SmackDown का लास्ट शो होगा जो कि मॉन्ट्रियल कनाडा में होगा, तो देखना होगा कल SmackDown में Sami Zayn and Roman Reigns के बीच क्या कुछ होता है। तो बस ये थी अपडेट की वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना एंड कमेंट करके अपने थॉट्स शेयर कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।